हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम मल्टीमीडिया संसाधनों के प्रबंधन के बारे में बात करेंगे। हम जानते हैं कि 1950 के दशक के आसपास से ही मल्टीमीडिया संसाधनों का उपयोग पुस्तकालयों में होने लग गया था। जैसे जैसे पुस्तकालयों में उनका उपयोग बढ़ता गया तो इनके लिए प्रबंधन की भी आवश्यकता महसूस होने लगी। इन संसाधनों की उपलब्धता से पहले तो सिर्फ पत्रिकाएँ या किताबें होती, उनके मूल पाठ का ही उपयोग किया जाता था, मूल प्रलेखों का ही उपयोग किया जाता था। लेकिन जब ये संसाधन आए तो इनका उपयोग पुस्तकालय के कर्मचारियों तथा पाठकों के द्वारा भी होने लगा था। तो जैसे इनका उपयोग होने लगा, इनकी संख्याओं में वृद्धि हुई, तो इनके प्रबंधन की आवश्यकता भी महसूस हुई। इसलिए इनके लिए एक अच्छी प्रबंधन कैसे किया जाए, इनको कैसे इनका मैनेजमेंट किया जाए और एक एक रूप प्रबंधन कैसे किया जाए, इसके ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं। तो मल्टीमीडिया संसाधनों के प्रबंधन की शुरुआत हम करते हैं, जिसमें इनकी खरीदारी से लेकर इनके प्रत्याहन, इनकी वीडिंग तक हम इनके ऊपर चर्चा करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं चयन एवं अर्जन की। इन मल्टीमीडिया संसाधनों को पुस्तकालय में खरीदने के लिए इनका सिलेक्शन करना और इनको अर्जित करना, एक्विजिशन करना, ये इसका सबसे पहला काम होता है प्रबंधन का। सूची पत्र, पैम्पलेट एवं मीडिया संसाधनों की सूचियों तक सरलता से नहीं पहुँचा जा सकता है। जब हम इनको खरीदते हैं तो किस प्रकार के संसाधन हमारे पुस्तकालय के लिए आवश्यक होंगे, तो उनकी सूचियाँ, उनकी कैटलॉग हमें आसानी से प्राप्त नहीं होती है। कुछ प्रकाशकों एवं संस्थाओं द्वारा ही शैक्षणिक मीडिया संसाधनों का प्रकाशन होता है। वे आमतौर पर इनकी सूचियों को वितरित नहीं करते, बल्कि पुस्तकालय अध्यक्ष के अनुरोध पर पुस्तकालय में भेजते हैं। अतः इस प्रकार का जो चयन है, इनका चयन है, वह चयन एवं अर्जन करना एक सरल प्रक्रिया नहीं होती है। अब चयन के उपकरण, हम चयन करेंगे तो उसके क्या-क्या टूल्स होंगे उसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। प्रत्येक प्रारूप एवं माध्यम के लिए प्रकाशित चयन का उपकरण, चयन उपकरण, उत्पादकों एवं प्रकाशकों द्वारा सूचियों तथा पैम्पलेटों का वितरण, आपूर्तिकर्ताओं तथा प्रतिनिधियों द्वारा वितरित सूचियाँ, उत्पादनकर्ता ऑब्लिक आपूर्तिकर्ताओं के सूची पत्र, मीडिया पुनरावलोकन या अन्य पुस्तकालयों से प्राप्त सुझाव या फिर शिक्षक समुदाय या शोधकर्ता या फिर जो अध्ययन करने वाले हैं उन सभी से परामर्श करना। तो ये सभी टूल्स है, उपकरण है जिनसे कि हम मल्टी मीडिया संसाधन पुस्तकालय में खरीदेंगे तो उनसे उन, उनके ऊपर पहले चर्चा कर सकते हैं, उनमें उनका अवलोकन कर सकते हैं। अब कुछ मानदंड है इस अर्जन प्रक्रिया में, चयन प्रक्रिया में, उन मानदंडों के ऊपर हम चर्चा करते हैं। जैसे प्रारूप की प्रभावशीलता, जिस हम डॉक्यूमेंट या यानी जिस मल्टीमीडिया संसाधन को खरीद रहे हैं तो उसकी क्या प्रभावशीलता है, क्या उसके गुण है, हमें अपने विषय वस्तु जो है उसकी प्रारूप पर ध्यान रखना है, उस विषय की प्रारूप के अकॉर्डिंग हमें मल्टीमीडिया संसाधन का चयन करना है, फिर अर्जन करना है। साथ ही साथ विषय वस्तु का तार्किक विकास, विषय वस्तु के विकास में सावधानी रखना, सामग्री में विशेष विषयों का विवेचन करना, शैली तथा प्रतिपादन, जब हम उनको खरीद रहे हैं तो हम इन सब चीज़ों को कि हमारे पास में इस प्रकार का संग्रह है, ये सब विवेचन हमें जब चयन करते हैं, अर्जन करते हैं तो रखना चाहिए। शुद्धता एवं निष्पक्षता, जब हम संसाधन खरीदते हैं तो हम खरीदारी में शुद्धता एवं निष्पक्षता रखनी चाहिए। सभी प्रकार के पाठकों के उपयोग के लिए हमें सबकी सेंट्रलाइज आवश्यकता पर ध्यान देना चाहिए। साथ ही साथ वर्णन के साथ ध्वनि प्रभाव, शीर्षक, उपशीर्षक एवं शीर्षक चित्रों का उपयोग आ, किस प्रकार से होगा, क्या होगा, इन चीज़ों का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। बौद्धिक एवं भावात्मक अभिवेदन, वह जो हम मल्टीमीडिया संसाधन खरीद रहे हैं उनकी विषय वस्तु है वह बहुत ही बौद्धिक प्रकृति एवं पूर्ण रूप से होनी चाहिए। शिक्षार्थी के अनुरोध पर संसाधन को बार-बार उपयोग कर सके तथा इनसे अधिकतम लाभ उत्पन्न कर सके तो हमें उसकी बौद्धिक एवं भाव भावात्मक प्रतिवेदन पर भी ध्यान रखना चाहिए जब हम उनको चयन करते हैं और ख़रीदारी करते हैं। पुस्तकालय के पाठकों की शैक्षणिक स्तर का उपयोग करना कि पाठक किस प्रकार के हैं, उस प्रकार के मल्टीमीडिया संसाधनों का उपयोग करें। उनका तकनीकी पक्ष मजबूत हो, यानी स्वर और स्पष्टता, बुद्धि संगतता, संयोजन, रंगों का उपयोग आदि मल्टीमीडिया संसाधनों का जो समर्थन रुचि है, जो पाठक रुचि है, उसके अनुसार करना चाहिए।
सूचना का अपेक्षित जीवन जीवन मल्टीमीडिया संसाधनों के नए संस्करणों को आने में देरी होना अथवा संसाधन की प्रकृति को देखना तथा अद्यतन करना, सूचना की अवधि तथा उसकी वर्तमान में प्रासंगिकता के संबंध में महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लेना चाहिए। सूचना की प्रासंगिकता के आधार पर ही हमें उसके संबंधित जो संसाधन है उसको चयन करना चाहिए और अर्जन करना चाहिए। उसका भौतिक स्थायित्व, हम कम मेमोरी के फ्लॉपी खरीद लेते हैं, जबकि हम C D D V D Blu-ray disc भी उसकी जगह पे खरीद सकते हैं कम कीमत में, तो उसके भौतिक स्थायित्व को भी हमें देखना चाहिए। खरीदारी करते समय उसके प्रसंस्करण, संग्रहण, उसकी मरम्मत, उसकी सुरक्षा की कीमत को भी हमें ध्यान में रखना चाहिए कि हम जब खरीद तो लेते हैं, जब उसके मरम्मत में या उसके सर्विसिंग में ज़्यादा खर्चा आता है, उसके अपडेशन में, प्रसंस्करण में, उसकी सुरक्षा की कीमत में, तो ऐसी मल्टीमीडिया संसाधनों को भी हमें नहीं खरीदना चाहिए। तथा विशेष प्रारूप तथा उसकी उपयुक्तता के लिए उपकरण का उपलब्ध होना, ये भी एक इसका क्राइटेरिया है, मानदंड है। जब जब पुस्तकालय मीडिया संसाधनों को खरीदने का विचार करे तब विभिन्न उपलब्ध प्रारूपों में समानता बनाए रखनी चाहिए, उसकी उपयुक्तता के विवाद से से निपटना चाहिए। किसी समय उपकरण महँगे होते हैं, इसलिए संसाधनों को एक तरह से उपयोग के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, जबकि विविध प्रारूपों को खरीदने के लिए उससे संबंधित मशीनरी पर ज़्यादा व्यय खरीदना पड़ता है, करना पड़ता है। तो हमें इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम कोई विदेशी सामग्री का अर्जन कर रहे हैं तो हमें उसकी कीमत, उसकी वारंटी, गारंटी, उसका सीमा शुल्क, नियम एवं शर्तें, खराब तथा उसकी भौतिक स्थिति, खराब होने की स्थिति आदि के बारे में हमें पहले ही जानकारी कर लेनी चाहिए। तो जब हम किसी मल्टीमीडिया संसाधन को चयन एवं अर्जन करते हैं तो हमने जो बात की इन सभी मानदंडों एवं जो क्राइटेरियाज है इनके ऊपर हमें पहले ध्यान देना चाहिए, तभी हमें जो मल्टीमीडिया संसाधन है उनका चयन करना चाहिए और फिर उनको अर्जित करना चाहिए, खरीदना चाहिए। नेक्स्ट है खरीदने के बाद में उनका वर्गीकरण एवं सूचीकरण करना। तो मीडिया स्रोतों को वर्गीकृत करने के लिए मुद्रित सामग्री को वर्गीकृत करने की जो पद्धतियाँ हैं कहीं-कहीं उनका उपयोग किया जाता है। अगर आपका मल्टीमीडिया संग्रह छोटा है तो आप अपने पुस्तकालय की नीति के अनुसार उसका क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण कर सकते हैं, उसका कंप्यूटर पर डेटाबेस बनाकर उसको एक अंकन प्रक्रिया दे सकते हैं। तो वर्गीकरण के संबंध में कोई निश्चित विधि नहीं है, पुस्तकालय अपनी आवश्यकता के अनुरूप मल्टीमीडिया संसाधनों का वर्गीकरण कर सकता है, क्योंकि अलग-अलग पुस्तकालय की अलग-अलग मल्टीमीडिया आवश्यकताएँ होती है।
अब बात करते हैं मल्टीमीडिया संसाधनों का सूचीकरण। मल्टीमीडिया संसाधनों का सूचीकरण के संबंधित पहले कोई निश्चित नियम नहीं थे, उसके लिए कोई पुस्तकालय के पास में कोई भी नियम कानून नहीं थे। लेकिन जब A A C R two I, Anglo American cataloguing rules two, तो उन्होंने मल्टीमीडिया संसाधनों के सूचीकरण के लिए विभिन्न नियम बनाए। उनकी जो A A C R two की जो बुक है, उस बुक में पहले भाग में लेसन एक से लेकर अध्याय एक से लेकर अध्याय तेरह तक मल्टीमीडिया संसाधनों को किस प्रकार से सूचीकृत करना है उनके नियम कानून दिए हुए हैं। तो सर्वप्रथम A A C R two ने ही सूचीकरण के संबंध में इन मल्टीमीडिया संसाधनों के संबंध में सूचीकरण के नियम बनाए थे। अब बात करते हैं ये सूचीकरण एवं वर्गीकरण करने के बाद में जो मल्टीमीडिया संसाधन है उनका आदान प्रदान एवं उनके संसाधन सहभागिता। मल्टीमीडिया संसाधन जो होते हैं उनका आदान प्रदान करने के संबंधित पुस्तकालय को अत्यंत सावधानी रखनी पड़ती है। जहाँ तक संभव हो पुस्तकालय को अपनी चार दीवारों के भीतर ही मल्टीमीडिया स्रोतों का उपयोग के लिए सुलभ करना चाहिए। वास्तविक मांग की स्थिति में ही केवल इन्हें उधार दिया जा सकता है। आमतौर पर पाठकों को मीडिया सामग्री जैसे टेप है या सूक्ष्म रूप को उधार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि उनके पास इन्हें देखने के लिए यंत्र नहीं होते हैं। इनको उपयुक्त ढंग से पैक करना एवं संग्रहण एवं उपलब्ध उपकरणों के इस्तेमाल एवं रक्षा रख रखाव के साथ।